हेलो दोस्तों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। यहाँ पर जो हम करने जा रहे हैं काफ़ी महत्वपूर्ण है। BA first year semester second Panjab university, और हमारे समक्ष जो यहाँ पर बुक आया है वो आया है HCP। अब HCP के अंतर्गत देखा जाए तो सभी बच्चों को जो है मैप के क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण रहते हैं और उसमें कुछ समझ नहीं रहती है। तो यहाँ पर मैं पंजाब के प्रमुख जो है ऐतिहासिक स्थान को लाया हूँ जो आपके एग्जाम पॉइंट से काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसमें हम पंजाब के मुख्य ऐतिहासिक स्थान के बारे में विस्तारपूर्वक चर्चा करेंगे और जानेंगे हर एक पहलू को जो आपके लिए इम्पोर्टेंट रहेगा। चलिए देखते हैं हमारा यहाँ पर पहला जो है पंजाब के मुख्य ऐतिहासिक स्थान क्या आया है। यहाँ पर जो हम कर रहे हैं पंजाब के ऐतिहासिक स्थल के अंतर्गत Takshila. कहते हैं Takshila का एक महत्वपूर्ण स्थान है क्योंकि एक विद्या का केंद्र था और इसके बारे में जानना भी काफ़ी महत्वपूर्ण है और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी महत्व रखता है। लेकिन Takshila के बारे में विस्तार पर बताने से पहले एक बात जो मैं हमेशा कहता हूँ, जितना हो सके इस वीडियो को शेयर जरूर करें, क्योंकि शेयर ही दूसरे बच्चों का केयर है। और इसको शेयर करने के लिए कुछ और नहीं करना है, सिर्फ लिंक को जो है अपने व्हाट्सएप स्टेटस पर लगाना है। इतना कार्य कार्य करने से देखिए दोस्तों दूसरे बच्चों की मदद हो जाती है और ये मदद की भावना आपके मन से जाना नहीं चाहिए, क्योंकि कहते हैं आज की दुनिया में हर कोई जो है अपने स्वार्थ के लिए ही जी रहा है, लेकिन इस स्वार्थ के भरा दुनिया में अगर आप कुछ अच्छे कहिएगा तो ये आपको भी मन को शांति मिलेगी, इसलिए शेयर जरूर करें। पहली बार मेरे चैनल पे आए हो, पहली बार वीडियो देख रहे हो, यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके अपने मोबाइल में सेव कर लीजिए। सेव कीजिएगा तभी जो है समय समय पर जो है नोटिफिकेशन मिलेगा और आप इससे आगे बढ़ सकोगे। काफ़ी महत्वपूर्ण चैनल है, ठीक है। तो सोचिए नहीं, विचार ना कीजिए, अभी जो है Tripan study centre को सब्सक्राइब करने मोबाइल में सेव कर लीजिए, जो कि आपके लिए ज़रूरी है। देखा जाए अगर हम बात करें यहाँ पर पंजाब के ऐतिहासिक स्थल के अंतर्गत Takshila का, तो Takshila तो आपको पता ही होगा, ये विद्या केंद्र के रूप में जाना जाता था, क्योंकि यहाँ पर बहुत से जो है पढ़ाई की जो है बातें होती थी। तो कहते हैं Takshila शहर प्राचीन पंजाब के रावलपिंडी जिले में एक प्राथमिक महत्व महत्व का स्थान है, क्योंकि ये पंजाब के रावलपिंडी में है, यानी पाकिस्तान में है, और ये काफ़ी महत्वपूर्ण स्थान है। Takshila जो है प्राचीन पंजाब के रावलपिंडी जिले में एक प्राथमिक महत्व का स्थान है। Takshila जो है इस्लामाबाद एवं रावलपिंडी से पश्चिमोत्तर दिशा में है, यानी देखा जाए तो इस्लामाबाद और रावलपिंडी से पश्चिमोत्तर दिशा में है और 32 किलोमीटर दूर ग्रेट ट्रैक रोड पर समुद्र की सतह से पाँच सौ मीटर की ऊंचाई पर यह स्थित है। ये Takshila का जो है मैप है कि ये जो है इस्लामाबाद रावलपिंडी से पश्चिमी उत्तर दिशा में है और 32 किलोमीटर दूर ग्रेट ट्रैक रोड पर समुद्र की सतह, यानी समुद्र की सतह से जो है पाँच सौ उनचास मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। और वर्तमान में यह रामापिंडा पिंडी जिले के Takshila तहसील का मुख्यालय भी यहाँ पर है। यानी वर्तमान यह रावलपिंडी जिला के Takshila तहसील का मुख्यालय भी यहाँ पर स्थित है। और कहते हैं प्राचीन Takshila जिसका साहित्यिक नाम काटे पत्थर का शहर, यानी Takshila को जो है नाम से जाना जाता था कटे पत्थर का शहर या रॉक ऑफ ताशा। और यह मध्य पश्चिम और पश्चिम दक्षिण एशिया एवं पश्चिमोत्तर भारत के केंद्रीय स्थान पर स्थित था। चीनी यात्री फरहान सन 405 ईस्वी में Takshila आया था। देखिए चीनी यात्री के बारे में पढ़ा होगा फरहान के बारे में, जो सन 405 ईस्वी में Takshila आया था और उसने अपनी पुस्तक में इसे राज्य चूहासीलो का वर्णन किया है, यानी इसके बारे में इसने भी जो है अपनी पुस्तक में लिखी। इसी तरह का दूसरा जो है चीनी बौद्ध भिक्षु जो सन 630 ईसा पूर्व में एवं 645 से दो बार भारत आया था, उसने इस नगर को काटाचासीलो कहा। देखिए जो जो आया उसका जो है नया नाम दिया। और इसे देखा जाए तो प्लाटमी की जो है ज्योग्राफी में इसे Takshila कहा गया, जो काफ़ी महत्वपूर्ण है। प्राचीन संदर्भ के अनुसार अगर Takshila नाम का हम अर्थ जाने तो कहते हैं नाम राजा तक्ष, जो कि राजा भरत का पुत्र था, यानी तक्ष जो था राजा भरत का पुत्र था के नाम पर जो है इसके पड़ा। कहते हैं राजा भरत भगवान राम के छोटे भाई थे और इनके छोटे भाई के बेटे के नाम से जो है तक्ष के नाम से इसको Takshila रखा गया। और यह मान्यता भी है कि तक्ष तक्ष सौदा नामक राज्य के राजा थे और उन्होंने ही Takshila शहर के परंपरागत ढंग से बसाया था। और यह भी माना जाता है कि सबसे पहले Takshila में वैशंपायन द्वारा, जो कि व्यास ऋषि के शिष्य थे, ऋषि व्यास के आदेश से नाग के बलिदान के समय महाभारत का पाठ किया गया था। तो ये देखा जाए तो ऐतिहासिक तौर पे भी इसका अपना महत्वपूर्ण स्थान है। Takshila का वर्णन बौद्धों के जातक कथाओं में भी कई बार आता है। देखा जाए तो श्रीलंका में पाँचवीं शताब्दी में लिखी गई थी, उसमें भी जो है Takshila के विषय में चर्चा की गई है। जातक साहित्य के अनुसार यह नगर गंधार प्रदेश की राजधानी था। जातक देखा जाए, जातक साहित्य के अनुसार ये गंधार प्रदेश की राजधानी थी और एवं शिक्षा का एक बहुत बड़ा केंद्र था। कहते हैं यहाँ पर बहुत लोगों ने जो है शिक्षा ग्रहण किया है। इसमें से सबसे महत्वपूर्ण बात जाता है चंद्रगुप्त मौर्य, जो कि यहाँ के जो शिक्षक थे चाणक्य, उसके द्वारा पढ़ाया गया। तो देखा जाए तो ये महत्वपूर्ण स्थान माना जाता है। जब सिकंदर के विजय अभियान के समय प्राचीन भारत में Takshila पश्चिमी पंजाब का एक महत्वपूर्ण नगर था। जब सिकंदर भारत पर आक्रमण किया था, जब विजय हासिल किया था, तो इस समय Takshila जो था पश्चिमी पंजाब का एक महत्वपूर्ण नगर था। और भारत पर ईसा पूर्व सन 326 में सिकंदर द्वारा किए गए आक्रमण के समय अम्बी जो कि Takshila का शासक था, अम्बी जो काफ़ी महत्वपूर्ण राजा था और इसने जो है सिकंदर को आमंत्रण दिया था, ने सिकंदर का स्वागत भी बहुत जोरदार शब्दों में किया था। कहते हैं वो इसलिए इसका स्वागत किया क्योंकि वो पोरस को हराना चाहता था। अम्बी सिकंदर को इसलिए यहाँ पर निमंत्रण भेजा और बुलाया और स्वागत किया क्योंकि वो अपने दुश्मन पोरस को हराने के लिए उसने सिकंदर को मदद भी की। तो ऐसा ही हमेशा चलता रहा है हमारे राजनीति में कि हम अपने ही पैर पे कुल्हाड़ी मारते हैं। तो यहाँ पर अम्बी ने भी सिकंदर को बुला के जो है अम्बी को हराने, पोरस को हराने की कोशिश किया, लेकिन जो है इसका चाल ही उल्टा पड़ गया। इसके बारे में आप जो है यहाँ पर वीडियो होगा, उसको आप देखिए, आप पता लग जाएगा कि आखिर कहानी क्या थी। उसके बाद जो देखा जाए तो यहाँ पर चंद्रगुप्त मौर्य जो कि मौर्य साम्राज्य का स्थापक था, चंद्रगुप्त मौर्य जो था, चंद्रगुप्त जो साम्राज्य का जो है मौर्य साम्राज्य का स्थापक था, ने अपने शासन काल में Takshila की जो है पश्चिमोत्तर भारत की राजधानी भी बनाया। और अशोक जो चंद्रगुप्त मौर्य के पोता था, के समय में Takshila बौद्ध धर्म की शिक्षा का बहुत बड़ा केंद्र के रूप में जाना जाता है। मौर्य साम्राज्य की तीसरी पीढ़ी के बाद Takshila को हिंदू ग्रीक राज्य बैक्ट्रिया ने अपने राज्य में मिला लिया और इसके पश्चात इंडो सियन शाका राजा जो है महसन उस समय Takshila के ग्रीक शासक जो है Takshila को उसके हाथों से छीन लिया। उसके बाद देखा जाए तो सेसानियंस जो है राजपुरा और Takshila के जीत लिया और इस बात की पुष्टि जो है वहाँ प्राप्त जो है अनगिनत जो है तांबे के सिक्कों से होती है। तांबे के सिक्के मिलने के कारण हमें पता लगता है कि यहाँ पर जो है कई राजाओं ने शासन किया। कालांतर में हुन राजा ने जो है बैथलिस्टस से गंधार एवं पंजाब को जीत लिया और बौद्ध पुरातात्विक प्रतीकों तथा स्तूपों को नष्ट कर दिया और उन्हें तब तक नहीं खोजा जा सका। तो देखा जाए तो कई बार यहाँ पर Takshila ने राजाओं के जो है उतार चढ़ाव को देखा और ऐसे बहुत से जो है महानायकों को शिक्षा भी दिया। Takshila जो देखा जाए तो काफ़ी महत्वपूर्ण शिक्षा का केंद्र था और बौद्ध प्रचार और बौद्ध ज्ञान का भी काफ़ी महत्वपूर्ण स्थल थी। हम यहाँ बात करें पंजाब के मुख्य ऐतिहासिक स्थान के अंतर्गत।
भटिंडा का, तो भटिंडा का अपना एक विशेष स्थान है। देखा जाए तो भटिंडा शहर का नाम भाटी गुजरो राजाओं के नाम पर रखा गया। यानी भटिंडा जो था वहाँ पर भाटी गुज्जर के राजा यहाँ पर राज करते थे। भाटी गुज्जर के राजा यहाँ पर राज करते थे, इसलिए जो है भटिंडा का नाम भटिंडा पड़ा। ये जो है पंजाब पर छठी शताब्दी के शासन करते थे। ये इनका समय काल जो था, जो भट्टी गुजरे राजा थे उनका शासन काल छठी शताब्दी में थी और इसी समय काल से जो है इसका नाम भटिंडा रखा हुआ है। और यह शहर पंजाब के सबसे पुराने शहरों में से एक माना जाता है। तो आप समझ सकते हो ये पंजाब का सबसे पुराना शहर है। भटिंडा को लोक सिटी के नाम से भी जाना जाता है, इसे लोक सिटी के नाम से भी जानते हैं। कई बार क्वेश्चन आ जाता है कि लोक सिटी के नाम से किसको जाना जाता है, तो भटिंडा को जाना जाता है। और इस शहर को भारत का दरवाज़ा भी कहा जाता है, क्योंकि इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये महत्वपूर्ण स्थान और यहीं से आक्रमणकारी जो है भारत में बहुत आसानी से प्रवेश कर जाते हैं, इसलिए इसे भारत को का जो दरवाज़ा भी कहा जाता है। इस शहर को जो है भारत का दरवाज़ा कहा जाता है, जहाँ से सभी आक्रमणकारी प्रवेश करते हैं। और इस शहर का प्राचीन नाम देखा जाए तो विक्रमगढ़ था। इसका प्राचीन नाम जो था विक्रमगढ़ था, ये आपको पता होना चाहिए। अगर आगे हम बात करें तो नौ सौ पैंसठ ईस्वी में भटिंडा पर हिंदू शाही राजा जयपाल का राज था। यानी देखा जाए तो नौ सौ पैंसठ ईस्वी में भटिंडा पर हिंदू शाही राजा जयपाल का राज्य था और सुल्तान सुबुकगीन और फिर मोहम्मद गजनी द्वारा यह आक्रमण किया गया। यानी मोहम्मद गजनी ने भटिंडा को जो है अपने अधिकार में लिया। और 1004 ईस्वी में गजनी ने और ग्यारह सौ नवासी ईस्वी में गौरी ने भटिंडा के किले पर कब्जा कर लिया। यानी देखा जाए तो इस पर जो है सबसे पहले गजनवी ने जो है इस पर आक्रमण करके इसको अपने कब्जा में लिया। उसके बाद गौरी ने भी भटिंडे किले पर कब्जा किया। और उन्नीस सौ ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में पृथ्वीराज चौहान ने मोहम्मद गौरी की तराई का पहले युद्ध में हरा कर इसे पुण्य कर ले लिया। यानी देखा जाए तो ये जो है एक बहुत बड़ा इतिहास की तरफ जो है ये आगे ले जा रहा है, जहाँ पर जो है पृथ्वीराज चौहान ने मोहम्मद गौरी को तराई के पहले युद्ध में हरा कर भटिंडा पर अधिकार किया। वहीं देखा जाए तो तो इल्तुतमिश द्वारा रजिया सुल्तान का दिल्ली के शासक घोषित किया गया। तो भटिंडा के राजा राजपाल मलिक अलाउद्दीन ने अन्य राज्यपालों के साथ मिलकर उन्हें विद्रोह भी कर दिया था। देखिए ये भी महत्वपूर्ण बात है, जब गुलाम वंश के पहली सल्तनत की विश्व की पहली जो है सुल्तान रजिया सुल्तान का शासक घोषित किया गया तो उस समय भटिंडा के राजा राजा राजपाल मलिक ने और बाकियों ने जो राजपाल थे उन्होंने विद्रोह कर दिया, वो भी भटिंडा से।
और रजिया को किला मुबारक भटिंडा में भी कैद किया गया। अब देखिए कितनी महत्वपूर्ण स्थल है जहाँ रजिया को किला मुबारक में भटिंडा में ही कैद किया गया था, क्योंकि ये राजा सब खुश नहीं थे कि एक महिला जो है शासक बने, इसलिए इन्होंने विद्रोह का जो है बिगुल बजा दिया था। और इसके बाद यहाँ सिद्ध बरारों के शासन किया और फिर लोधी द्वारा उन्हें हटा दिया गया। तो कहते हैं एक के बाद एक राजा इस पे राज्य करते गए और उनका जो है आगे खत्मा होता गया। सिखों के दसवें गुरु गोविंद सिंह जी ने भटिंडा का भ्रमण किया, इसलिए भी ये काफ़ी महत्वपूर्ण स्थल बन जाता है कि गुरु जो है गोविंद सिंह जी ने भटिंडा का भ्रमण किया, यानी यहाँ पर आके घूमे। और भटिंडा धार्मिक एवं सांस्कृतिक विरासत से भी समृद्ध है, शहर है। ईंटों से बना हुआ किला मुबारक यहाँ का सबसे पुराना एवं उच्च भवन है। देखिए ये भी महत्वपूर्ण बात है कि ईंटों से बना हुआ किला मुबारक, मुबारक किला का नाम है, जहाँ का सबसे पुराना एवं उच्च भवन है। यहाँ पर दो गुरुद्वारे हैं। पुराने गुरुद्वारों पर स्थित जंगल के बारे में यहाँ कहा जाता है कि यहाँ गुरु नानक देव जी ने जय पूजी साहब का एक लाख पाठ किया था। देखिए ये धार्मिक तौर पर से भी जो है भटिंडा का स्थान काफ़ी आदरणीय रूप में देखा जा सकता है और इसलिए इस जंगल को लाखी जंगल भी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पर गुरु नानक देव जी ने जय पूजी साहब का एक लाख पाठ किया था, इसलिए इस जंगल को लाखी जंगल भी कहा जाता है और ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात है। और देखा जाए तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी जो है भटिंडा का अपना एक विशेष स्थान रखता है। देखा जाए अगर हम बात करें पंजाब के मुख्य ऐतिहासिक स्थान, तो पंजाब के मुख्य ऐतिहासिक स्थान के अंतर्गत थानेसर का अपना एक विशेष स्थान है। थानेसर देखा जाए तो कई चीज़ों के लिए महत्वपूर्ण माना जाता है और ये जो है थानेसर हरियाणा राज्य में सरस्वती सागर के किनारे स्थित थानेसर शहर इतिहास दृष्टि से भी महत्वपूर्ण है। यानी ये स्थान जो है सरस्वती सागर के किनारे स्थित है थानेसर, और ऐतिहासिक दृष्टिकोण से भी ये महत्वपूर्ण स्थान बन जाता है। देखा जाए तो यह कुरुक्षेत्र जिले में आता है, यानी इसका जो है जिला कुरुक्षेत्र है और कुरुक्षेत्र का ही एक पार्ट है थानेसर, इसलिए भी इसका महत्व बढ़ जाता है। थानेसर का नाम संस्कृत शब्द स्थानीश्वर से लिया गया है, जिसका अर्थ होता है भगवान का घर। यानी देखा जाए तो थानेसर इसलिए भी इम्पोर्टेंट होता है क्योंकि यहाँ पर कई संस्कृति यहाँ पर मिली हुई है और जैसे देखा जाता है और इसका नाम का अर्थ आता है थान थानेश्वर, यानी भगवान का घर तो ये इसका मतलब कोई ना कोई महत्वपूर्ण घटना यहाँ पर अवश्य घटी है और इसलिए भी महत्वपूर्ण है। थानेश्वर का जो है स्थापना छठवीं शताब्दी के में जो है गुप्त साम्राज्य के पतन के उपरांत हुई। जब गुप्त साम्राज्य खत्म हुआ तब थानेश्वर की जो है स्थापना हुआ। और माना जाता है कि भगवान शिव की उपासक जो है पुष्पभूति ने इसका जो है स्थापना की थी। अब देखिए इस पे जो है कुछ पुरातन कथा भी यहाँ पर जुड़ी हुई है कि भगवान शिव के उपासक जो है पुष्पभूति ने इसका स्थापना किया थानेश्वर का, इसलिए इसका जो है शाब्दिक और जो है भगवान का घर भी नाम पड़ता है। हर्षवर्धन वंश पर यहाँ पहला शासक था, जो हर्षवर्धन था यहाँ पर पहला शासक था जिसने इसे अपनी राजधानी बनाया। बाद में अपने जीजा के मृत्यु के बाद उसने कन्नौज को भी थानेश्वर के साम्राज्य में मिला लिया। लेकिन ये भी महत्वपूर्ण बात आता है कि हर्षवर्धन जो है पहला शासक था जिसने जो है अपनी राजधानी थानेश्वर को बनाया, लेकिन अपने जीजा की मृत्यु के उपरांत जो है इसने जो है इसको उसमें राज्य में मिला, मिला लिया। तो ये भी महत्वपूर्ण बात है कि इसने कन्नौज को भी थानेश्वर के साम्राज्य में मिला लिया। और देखा जाए तो 1014 ईस्वी में मोहम्मद गजनी ने यहाँ आक्रमण भी किया और वह चक्र स्वामी मंदिर को लूट कर नष्ट भी कर दिया। तो ये महत्वपूर्ण बात है कि 1014 में मोहम्मद गजनी जब आक्रमण किया, चक्र स्वामी मंदिरों को भी लूट कर नष्ट कर दिया। अब यहाँ पर आपको कन्फ्यूजन ये होगा कि मोहम्मद गजनवी कभी दो एक हज़ार नौ में आ रहा है, कभी आठ में आ रहा है, कभी चौदह में, कभी तेरह में। तो मैं आपको बता दूं, मोहम्मद गजनवी हमेशा भारत पे आता था, आक्रमण करता था और यहाँ से अपार धन लूट के अपने देश ले जाता था और अपने पीछे जो है हमेशा एक गुलाम शासक को यहाँ का गवर्नर बनाकर जाता था। तो मोहम्मद गजनवी कुछ इसी तरह के जो है कार्य करता था और उसने थानेश्वर को भी नहीं बख्शा और एक हज़ार चौदह ईस्वी में मोहम्मद गजनवी ने यहाँ आक्रमण किया और चक्र स्वामी मंदिर को लूट कर नष्ट कर दिया। और वह थानेश्वर के खूब धन एवं बंदी लेकर गजनी लौटा। यानी देखा जाए तो यहाँ के थानेश्वर में जितने धन थे सबको जो है यहाँ से लूट कर ले गया। यहाँ दारा शिकोह के सूफी उस्ताद शेख जो है चिल्ली का मकबरा भी है, जिस पर पलियंस स्थापत्य का प्रभाव देखा जा सकता है। कहते हैं थानेश्वर जो है में कई सिख गुरुओं का भी दर्शन दिए, वह इसकी याद में यहाँ जो है गुरुद्वारे भी बनाए गए हैं, जैसे गुरुद्वारा तीसरी, सातवीं पताश, पताशी, नवी पताशी। देखा जाए तो काफ़ी यहाँ पर गुरुद्वारा बनाए गए हैं गुरुओं के याद में, क्योंकि यहाँ पर गुरु जो है अक्सर दर्शन देने के लिए आते थे। तो थानेश्वर इसलिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण स्थान बन जाता है। कहते हैं उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत के बंटवारे के उपरांत यहाँ एक जो है बड़ा जो है शरणार्थी कैंप भी लगाया गया था। जब भारत, आपको पता ही होगा कि उन्नीस सौ सैंतालीस में जो भारत और पाकिस्तान में बंटवारा हुई थी, तो बहुत से शरणार्थी जो थे पाकिस्तान से इंडिया में आए थे और इंडिया से जो है पाकिस्तान में गए थे। तो जो शरणार्थियों के रहन सहन खान पीन का व्यवस्था किया गया था, तो वो स्थल थानेश्वर थी और इसलिए भी महत्वपूर्ण है।
इसके पास ही शहर का विकास होने लगा, यानी उसके बाद जो है शहर का काफ़ी विकास हुआ और 23 जनवरी 1973 में एक नए जिले कुरुक्षेत्र की स्थापना की गई। कहते हैं कुरुक्षेत्र काफ़ी महत्वपूर्ण स्थान रही और थानेसर इसका मुख्य शहर बनाया गया, यानी थानेसर जो है कुरुक्षेत्र का ही महत्वपूर्ण स्थान है। और यह भगवान शिव की समर्पित जो है स्थान स्वर यानी महादेव दुख भजन महादेव मंदिर भी है। तो यहाँ पर शिव जो है भगवान शिव का मंदिर भी बनाया गया है, इसलिए भी यह स्थल काफ़ी महत्वपूर्ण बन जाता है। कहते हैं हिंदू धर्म में जो शिव को मानते हैं वो यहाँ पर ज़रूर जाते हैं, क्योंकि यहाँ पर भजन महादेव मंदिर है तो उसको देखने के लिए जो है जाते हैं और अपने दुख दर्द को जो है यहाँ पर छुटकारा पाते हैं। तो ये थानेश्वर जो है काफ़ी महत्वपूर्ण धार्मिक रूप से भी महत्वपूर्ण बन जाता है। यदि हम यहाँ बात करें पंजाब के ऐतिहासिक स्थान के अंतर्गत कुंडल वन की, तो कुंडल वन का अपना एक विशेष महत्व रखता है। यहाँ पर कुंडल वन देखा जाए तो एक धार्मिक और ऐतिहासिक स्थल है, जहाँ पर बहुत से कर्मकांड होते हैं, क्योंकि जैसे नाम से ही आपको समझ आ गया होगा कुंडल वन, क्योंकि एक तरह का ये वन प्रदेश है, तो इसलिए भी यहाँ पर जो है धार्मिक और ऐतिहासिक स्थान के रूप में ये जाना जाता है। यह मनोहर कश्मीर घाटी श्रीनगर के समीप स्थित है। देखिए ये और भी महत्वपूर्ण बन जाता है कि इसका जो स्थल है वो कहीं ना कहीं कश्मीर घाटी और श्रीनगर के समीप है। और आपको तो पता ही होगा कश्मीर और श्रीनगर कितने महत्वपूर्ण स्थल है टूरिज्म के अंतर्गत, तो इसलिए भी कुंडल वन का अपना विशेष स्थान यहाँ पर रहता है। देखा जाए तो कुषाण साम्राज्य के महान राजा कनिष्क ने एक एक सौ बीस ईस्वी में यहाँ बौद्ध संसद का आयोजन किया था। तो ये महत्वपूर्ण बात है कि कनिष्क ने 120 ईस्वी में यहाँ बौद्ध संसद का आयोजन किया था। और यही बात माना जाता है कि यह संसद में 500 से अधिक जो है मठवासी एवं विद्वान छात्रों ने भाग लिया। तो ये इसलिए भी कुंडल वन काफ़ी महत्वपूर्ण स्थान अपना रखता है कि यहाँ पर 500 से अधिक जो है मठवासी और विद्वान छात्रों ने भाग लिया। और इसकी अध्यक्षता महान बौद्ध विद्वान वसुमित्र द्वारा की गई। तो ये और भी महत्वपूर्ण स्थल बन जाता है कि इसका जो है प्रतिनिधि जो है वसुमित्र द्वारा की गई। इसने इस संसद से ही महाविभास का संकलन भी किया गया। अब देखा जाए तो आप सोचिएगा कि महाविभास क्या होती है। तो यहाँ पर देखा जाए महाविभास का जो है संकलन करने का मतलब ये होता है कि बौद्ध धर्म का विश्वकोश कहलाता है।
जो बौद्ध धर्म होते हैं उनका विश्वकोश कहलाता है। इसी के अंतर्गत जो है बौद्ध धर्म आगे बढ़ते हैं। कहते हैं अश्वशोध एक अन्य विद्वान जिसने त्रिपिटक एवं टिप्पणी लिखी, इस संसद का उपसभापति बनाया गया। यानी देखा जाए आपको त्रिपिटक पता ही होगा, जिसको अश्वशोध ने लिखा था और इसको ही इस संसद का उपसभापति के रूप में चयनित किया गया। और इस संसद में पाली के स्थान पर पहली बार संस्कृति भाषा में जो है हर बात को रिप्रेजेंट की गई। ये भी महत्वपूर्ण बात है कि संसद में पाली के स्थान पर संस्कृति भाषा का महत्व दिया गया। और पहली बार प्रस्तावों में निर्णय आदि को लेखबंद करने का निर्णय भी किया गया। पहली बार कि सारे जो है विचारों को जो है लेखबंद करेंगे। लेखबंद बंद का मतलब होता है लिखित रूप में रखेंगे। कहते हैं लिखित रूप में कोई चीज़ होने से उसमें बदलाव नहीं आता। जैसे हमारे भारत का संविधान जो है लिखित रूप में है तो उसमें बदलना मुश्किल कार्य होता है। लेकिन चलिए जो होता है तो समय के साथ आपको पता लग ही जाता है। अगर हम बौद्ध धर्म के विभिन्न शाखाओं के व्याप्त मत और मंत्राओं के वजह से बौद्ध धर्म का जो है बंटवारा हुआ, ये आपको पता होना चाहिए कि कुंडल वन ही ऐसा स्थान है जहाँ पर बौद्ध धर्म का जो है बंटवारा हुआ और ये दो शाखाओं में जो है विभक्त हो गया, एक हीनयान महायान। पहले बौद्ध धर्म एक हुआ करता था, लेकिन कुछ विचारों के जो है मटमुटाव के कारण जो है इसकी दो शाखाओं में विभक्त हो गया, एक हीनयान एक महायान। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात यहाँ पर आता है। यहाँ देखा जाए तो वसुमित्र, अश्वशोध और नागार्जुन व पार्श्व जैसे दिग्गजों के आगमन और बौद्ध धर्म पर होने वाली चर्चाओं के कारण यह बौद्ध अनुयायियों के लिए महत्वपूर्ण धार्मिक स्थल है, क्योंकि सारे जो यहाँ पर आगमन हुए और जो यहाँ पर बहुत सी बात विचारधारा रखी गई, इस कारणों से भी जो है बौद्ध धर्म के लिए ये काफ़ी जो है पूजनीय स्थान माना जाता है। कहते हैं कुंडल वन का जो है बौद्ध धर्म के अनुयायियों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण स्थल रहता है और ये आपके लिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी काफ़ी महत्वपूर्ण बात रहता है। अगर हम पंजाब के मुख्य ऐतिहासिक स्थान के अंतर्गत बात करें तो लाहौर, तो लाहौर काफ़ी महत्वपूर्ण स्थान है। ये आपको हर एक कक्षा में, हर एक सेमेस्टर में आता है, लेकिन इसके बारे में आप जहाँ से भी मर्जी ज्ञान प्राप्त करें तो वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है। लाहौर की बात करें तो लाहौर आधुनिक पाकिस्तान का दिल भी कहा जाता है। आधुनिक पाकिस्तान का, जो आज का पाकिस्तान है, उसका दिल जो है लाहौर है। पाकिस्तान की संस्कृति राजधानी कहे जाने वाले लाहौर शहर भारत के उत्तर पश्चिमी में रवि नदी के किनारे पर स्थित है। आप सोचिएगा कि ये भारत के उत्तर पश्चिमी में रवि नदी किनारे पर कैसे स्थित है, तो पाकिस्तान में है। दोस्तों, जो रवि नदी निकलती है वो देखा जाए तो पाकिस्तान से भी निकलती है और ये जो लाहौर है वो पाकिस्तान से निकलने वाली रवि नदी के किनारे स्थित है और जो भारत में भी प्रवेश करती है नदी।
तो ये भारत के उत्तर पश्चिमी दिशा में है, पाकिस्तान में ही है, लेकिन भारत के उत्तर पश्चिमी दिशा में रवि नदी के किनारे पर स्थित है। और यह पंजाब का सबसे बड़ा नगर है, इसलिए इसको दिल भी कहा जाता है। सारे गतिविधियाँ जो होती है राजनीतिक, वो कहीं ना कहीं लाहौर में ही होती है, इसलिए बहुत बड़ा शहर है ये। यह विभाजित पंजाब की राजधानी भी रहा है। जब भारत का विभाजन नहीं हुआ था, जब भारत का विभाजन नहीं हुआ था, तब ये पंजाब की राजधानी लाहौर थी। कब? जब भारत का विभाजन नहीं हुआ था। इस शहर ने अपने ऊपर हिंदू, बौद्ध, ग्रीक, मुस्लिम, सिख एवं ब्रिटिश हुकूमत के बनते बिगड़ते को भी देखा। कहते इसलिए भी महत्वपूर्ण है ये कि इस शहर ने अपने ऊपर हिंदू, बौद्ध, ग्रीक, मुस्लिम, सिख एवं ब्रिटिश हुकूमत को बनते और बिगड़ते देखा, इसलिए भी इसका महत्व और बढ़ जाता है। तुर्की आक्रमण के समय यहाँ हिंदू शाही राजवंश का जो है शासन था। जब तुर्की आक्रमण हुई थी तो यहाँ पर हिंदू शाही राजवंश का यहाँ शासन चलता था। उस समय वहाँ का शासक जयपाल हुआ करता था, यानी उस समय का जो राजा था, हिंदू राजा, वो जयपाल था। और सन 1001 ईस्वी में मोहम्मद गजनवी ने जयपाल के पुत्र आनंदपाल को हराया। देखिए, ये समय था जहाँ मोहम्मद गजनी ने भारत पर आक्रमण किया था और भारत पर आक्रमण करने के सबसे प्रथम जो था उसने जयपाल के पुत्र आनंदपाल को हराया और देखा जाए तो लाहौर को अपने कब्जे में लिया। महमूद ने मलिक अजय को यहाँ का गवर्नर बनाकर इसे गजनी साम्राज्य की राजधानी भी बनाया। देखिए, गजनी जो साम्राज्य था उसकी राजधानी लाहौर बनी और ये जो हुआ था मोहम्मद गजनवी के समय हुआ था। गजनी साम्राज्य के पतन के पश्चात जब गजनवी समाप्त हो गया था, क्योंकि देखा जाए तो गजनी के समाप्त होते ही गुलाम वंश का भी अंत हुआ था, तो उसके पतन के पश्चात लाहौर विभिन्न मुसलमान राजवंश के प्रभुता में रहा। यानी बहुत से मुसलमान शासक आए जिनके प्रभुता में जो है लाहौर फली फूली। और इसमें दिल्ली सल्तनत के खलजी, तुगलक, सैयद, लोधी, सूरी राजवंश शामिल थे। यानी ये सबके सब जो है लाहौर पर अपना राज्यवंश को स्थापित करने में महत्वपूर्णता दिखाई। कहते हैं सुल्तान कुतुबुद्दीन ऐबक एवं इल्तुतमिश के शासन के आरंभिक दौर में भी लाहौर दिल्ली सल्तनत की राजधानी बनी रही। अब देखिए ये महत्वपूर्ण है, सुल्तान कुतुबुद्दीन और इल्तुतमिश जो थे गुलाम वंश के शासक थे और उनके समय काल में, क्योंकि इनको जो है गजन मोहम्मद गजनवी ने इस साम्राज्य को सौंपा था, उसके पश्चात देखा जाए तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने भी और इल्तुतमिश ने भी जो है लाहौर को ही अपनी राजधानी बनाई। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण यहाँ पर बात बनती है। देखा जाए तो मुगल शासनकाल के दौरान लाहौर अपनी स्थापना काल के शिखर पर रहा, क्योंकि काफ़ी महत्वपूर्ण यहाँ गतिविधियाँ हुई। तो कहते हैं मुगल के दौरान काफ़ी महत्वपूर्ण इसका स्थान रहा।
इसी समय में यहाँ मशहूर लाहौरी गेट का भी निर्माण हुआ। जो लाहौरी गेट है उसका निर्माण भी मुगल शासनकाल के दौरान हुई और जहांगीर के पुत्र शाहजहां का जन्म भी लाहौर में ही हुआ था, तो इसलिए भी ये महत्वपूर्ण बनता है। जहांगीर जो कि अकबर का देखा जाए तो पुत्र था, तो जहांगीर के पुत्र शाहजहां का जन्म यहाँ हुआ, यानी देखा जाए तो अकबर के पोते का जन्म जो है लाहौर में हुआ। शाहजहां ने लाहौर में बहुत सारे भवनों के साथ साथ शालीमार बाग का भी निर्माण करवाया। ये भी महत्वपूर्ण बात है कि यहाँ पर देखा जाए तो बहुत सारे भवनों के साथ साथ शालीमार बाग का भी निर्माण करवाया और औरंगजेब के काल में यहाँ बादशाही मस्जिद और आलमगीरी दरवाजे का भी निर्माण करवाया गया। तो ये हर एक समय काल में जो है लाहौर का अपना एक महत्वपूर्ण स्थान था। गुरु अर्जन देव ने लाहौर के डब्बी बाजार में बाउजी का निर्माण किया। ये काफ़ी महत्व था। कहते गुरुओं ने, जो गुरु अर्जन देव जी थे, उन्होंने लाहौर के डब्बी बाजार में बाउली का निर्माण किया हुआ जहांगीर के निर्देश अनुसार यदि यही उन्होंने जो है 1606 में शहीद कर दिया गया था। यानी जहांगीर ने गुरु अर्जन देव जी को शहीद करने के लिए कहा गया था तो 1606 में यहाँ पर गुरु अर्जन देव जी को शहीदी भी प्राप्त हुई थी। बाबा बंदा बहादुर सहित हजारों अन्य सिखों को मुगलों द्वारा यही अत्याचार कर, कर मौत के घाट उतार दिया गया था। इसलिए भी ये काफ़ी जो है आदरणीय स्थान माना जाता है लाहौर, क्योंकि यहाँ पर बहुत से ऐसे घटना घटी जो इतिहास को ही बदल के रख दिया। जहाँ अब गुरुद्वारा शहीदगंज भी स्थित है, यानी शहीदगंज जो है लाहौर में स्थित है, जो काफ़ी महत्व रखता है। सतारह सौ इकसठ ईस्वी में जस्सा सिंह और अहलूवालिया ने ख्वाजा अवेद को हराकर लाहौर पर कब्जा भी किया और सतारह सौ निन्यानवे में महाराजा रणजीत सिंह ने इसे अपने अधीन किया, इसे अपने साम्राज्य की राजधानी भी बनाया। तो देखा जाए तो महाराजा रणजीत सिंह ने भी लाहौर को अपना महत्वपूर्णता देते हुए उसकी राजधानी बनाई। महाराजा रणजीत सिंह की मृत्यु के बाद अंग्रेज ने इसे अपने अधीन कर लिया और पंजाब प्रांत की राजधानी बना दी। तो जैसे ही महाराजा रणजीत सिंह की मृत्यु हुई, कहते हैं अंग्रेज ने भी जो है इसको पंजाब प्रांत की राजधानी जो है लाहौर को बना दी और बीसवीं शताब्दी के मध्य तक लाहौर भारतीय स्वतंत्रता लहर का केंद्र बिंदु रहा। स्वतंत्रता के जितने भी कार्य प्रणाली हुई, कहीं ना कहीं लाहौर को जो है मुख्य रखा गया। और सबसे महत्वपूर्ण बात थी कांग्रेस के लाहौर सत्र में ही पूर्ण स्वतंत्रता की मांग भी की, की गई, यानी लाहौर सत्र में ही पूर्ण स्वतंत्रता की मांग रखी गई। और लाहौर जेल में कई स्वतंत्रता सेनानियों को भी कैद किया गया। जतिन दास की मृत्यु यहीं पर हुई थी। भगत सिंह को फांसी भी दी गई थी लाहौर जेल में ही। और इसी तरह लाहौर में कांग्रेस के जो है 1940 सत्र में पाकिस्तान बनाने की मांग भी जो है लाहौर में रखी गई। तो देखा जाए तो लाहौर की काफ़ी महत्वपूर्ण स्थान बनता है।
सदियों से लाहौर वाणिज्यिक व्यापार का सेंटर रहा, क्योंकि यहाँ पर देखा जाए तो हर तरह के जो है व्यापार होती थी, इसलिए भी लाहौर काफ़ी महत्वपूर्ण है और आज भी है, इसकी महत्ता खोई नहीं है। यहाँ से अफगानिस्तान, पेरिस, मध्य एशिया से व्यापार होना एक स्वाभाविक था, क्योंकि ये ऐसा स्थान था जो सभी देशों, राज्यों से मिलते थे, देशों से मिलते थे। लाहौर शहर अपने बहुत सारे किले, मस्जिदों, गुमन, गुरुद्वारों और गार्डनों के लिए पहचाना जाता है। इसलिए देखा जाए तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से लाहौर काफ़ी महत्वपूर्ण केंद्र बन जाता है। अगर हम यहाँ पर मुख्य स्थान के अंतर्गत देखें, ऐतिहासिक स्थान के अंतर्गत, तो मुल्तान का अपना एक महत्वपूर्ण स्थान है मैप वर्क के अंतर्गत। कहते हैं मुल्तान पाकिस्तान के पंजाब राज्य का शहर है। मुल्तान जो है पाकिस्तान के पंजाब राज्य का एक शहर है और ये चेनाब नदी के किनारे पर स्थित है। तो ये देखा जाए तो पाकिस्तान के एक पंजाब राज्य का शहर है, पंजाब राज्य। देखिए पाकिस्तान के पंजाब राज्य, कंफ्यूज हो रहे होगे कि पंजाब राज्य, पंजाब तो भारत में है, फिर पाकिस्तान की हम बात क्यों कर रहे हैं? लेकिन आपको ये बात समझ होना चाहिए कि आधा जो है पंजाब पाकिस्तान में है, आधा पंजाब हिंदुस्तान में है। तो इसलिए यहाँ पर जो है पाकिस्तान के पंजाब राज्य के शहर है ये। जो पंजाब राज्य है उसमें एक शहर मुल्तान है और ये चेनाब नदी के किनारे में स्थित है। इसे सूफियों या संतों का शहर भी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पर सूफी और संतों का शहर कहने का ये भी है क्योंकि यहाँ सूफी संतों के कई मक, मकबरे हैं और यह बाबा फरीद का जन्म स्थल भी है। इसलिए इसका जो है आपको मैप वर्क में दिया गया है कि ये बाबा फरीद का जन्म स्थल के साथ साथ सूफी संतों का भी यहाँ मकबरे बने हुए हैं। देखा जाए तो सिंधु घाटी सभ्यता में यह कृषि स्थल था। सिंधु घाटी सभ्यता के अंतर्गत हम इसको बात करें तो ये स्थान कृषि के अंतर्गत आती है, यहाँ पर कृषि की जाती थी। प्राचीन कथ-, कथाओं के अनुसार महाभारत के समय यह घटोत्कच राजाओं के साम्राज्य त्रिगर्ता की राजधानी थी। अब देखिए इसका जो है महाभारत काल से भी जो है मुल्तान को जोड़ा जाता है, क्योंकि प्राचीन कथाओं के अनुसार महाभारत के समय जो घटोत्कच था, यानी भीम का जो पुत्र था घटोत्कच, राजाओं के सम्राट त्रिगर्ता की राजधानी थी। मुल्तान के कई नाम हैं, मुल्तान कई नामों से जाना जाता है। इसे आप कष्टपुर भी कह सकते हो, इसे हंसपुर भी कह सकते हो या नागपुर भी कह सकते हो। तो मुल्तान कई नामों से जाना जाता है। मध्य एशिया और दक्षिण एशिया के रास्ते में होने के कारण यहाँ कई युद्ध लड़े गए हैं, क्योंकि ये मध्य एशिया और दक्षिण एशिया के रास्ते में आता है। देखा जाए तो मध्य एशिया और दक्षिण एशिया में एंट्री करने का रास्ता है, इसलिए यहाँ पर कई युद्ध हुए हैं और युद्ध होने के कारण इसका और भी जो है महत्व बढ़ गया। 326 ईसा पूर्व में देखा जाए तो सिकंदर महान ने वह पांचवी सदी में ईसा पूर्व में यहाँ हुनों के आक्रमण भी किया। यानी ये काफी ऐतिहासिक तौर पे बहुत काफी महत्वपूर्ण है। यानी सिकंदर अलेक्जेंडर ने भी यहाँ पर जो है अपना वर्चस्व स्थापित किया था। वहां देखा जाए तो हुनों ने भी यहाँ पर अपना वर्चस्व स्थापित किया था। सतारह सौ बारह ईस्वी में मोहम्मद बिन कासिम ने इस पर कब्जा किया। तो ये काफी महत्वपूर्ण बात है कि 1712 ईस्वी में मोहम्मद बिन कासिम ने इस पर जो है कब्जा किया और भारतीय उपमहाद्वीप के द्वार पर होने के कारण कई आक्रमणकारी ने यहाँ विध्वंस भी किया। यानी देखा जाए तो बहुत से आक्रमणकारी ने इस क्षेत्र को जो है विध्वंस किया। जैसे मोहम्मद गजनी ने जो है इसको तहस नहीं नहस किया, वहीं तैमूर लंग ने भी किया। जब भारत में बाबर आया तो बाबर ने भी मुल्तान को तहस नहस किया। तो देखा जाए और राजाओं ने भी इसका जो है काफी जो है तबाही मचाई आक्रमण करके। पंद्रह में मुगल साम्राज्य में सम्मिलित होने के बाद यहाँ 200 साल तक शांति रही। यानी जब मुगल साम्राज्य ने इसको अपने अधीन कर लिया तो यहाँ पर कोई प्रकार की जो है युद्ध नहीं देखने को मिला। इसे दरा दर अल अमन भी कहा गया। इस समय काल को दर अल अमन के नाम से भी जाना जाता है। परंतु जब औरंगज़ेब की मृत्यु के उपरांत यहाँ पहले मराठे ने रघुनाथ राय के नेतृत्व में फिर जो है दुर्रानियों ने आक्रमण किया। तो ये काफी महत्वपूर्ण बात है क्योंकि औरंगज़ेब जो था मुगल साम्राज्य का पावरफुल के अंतर्गत देखा जाए तो ये आखिरी शक्तिशाली राजा था। उसके बाद जो है कमजोर राजा बना, जिसके कारण जो है यहाँ पर आक्रमणकारियों की जो है संख्या बढ़ती चली गई। यानी जब मुगल साम्राज्य था तो दो साल 200 साल तक जो यहाँ पर शांति बनी रही, इसी कारण से इसको दर अल अमन भी कहा जाता है। लेकिन जैसे औरंगज़ेब की मृत्यु हुई, यहाँ पर देखा जाए तो मुल्तान का जो है तहस नहस हो गया। और अठारह में महाराजा रंजीत सिंह ने दीवान भवानी दास नेतृत्व में सेना की एक टुकड़ी को नवल मुजफ्फर खां से जो है सिख दरबार को बकाया शुक्राना लेने मुल्तान भेजा। यानी देखा जाए तो महाराजा रंजीत सिंह के भी यहाँ पर गतिविधियाँ सम्मिलित हो गई। और 1818 में जब खड़क सिंह और दीवान मिसर चंद मुल्तान अभियान में आगे नहीं बढ़ा पा रहे थे तो रंजीत सिंह ने विशाल तोप जमजमा को मुल्तान को भेजा और मुल्तान किले पर जीत हासिल कर ली। यानी देखा जाए जब यहाँ पर जो है कर के रूप में।
नहीं दी जा रही थी। जब उन्होंने खड़क सिंह और दीवान मिसर को चंद मुल्तान अभियान में आगे नहीं बढ़ने दिया गया तो रंजीत सिंह ने यहाँ पर विशाल तोपों से जो है आक्रमण करके इस पे विजय हासिल कर ली। सिख ने यहाँ अठारह तक राज्य किया और वह उसे अंग्रेज़ द्वारा जो है अठारह में अपनी साम्राज्य में मिला लिया गया। यानी देखा जाए तो सिख ने जो है अठारह तक राज्य किया और उसके बाद है जो है अंग्रेज़ों ने इसको अपने साम्राज्य में मिला के मुल्तान का जो है अलग ही रूप दिया। तो देखा जाए तो मुल्तान ऐतिहासिक तौर पे काफ़ी महत्वपूर्ण यहाँ पर स्थल है, जो कि पाकिस्तान के पंजाब राज्य के शहरों में से एक माना जाता है। अगर महत्वपूर्णता की बात करें तो पंजाब के मुख्य ऐतिहासिक स्थान के अंतर्गत उच्च, अब देखिए इस शहर जो है उच्च काफ़ी महत्वपूर्ण है और कई बार एग्जामिनर ने इस क्वेश्चन को ज़रूर पूछा है और हमेशा इंपॉर्टेंट रहता ही है। उच्च की बात करें तो 325 ईस्वी पूर्व में सिकंदर महान द्वारा स्थापित उच्च नगर, यानी इसकी स्थापना किसने किया था? सिकंदर महान ने, जो कि 325 ईसा पूर्व में था। तो इसका जो है स्थापित उच्च नगर के रूप में था उस समय, और एक महत्वपूर्ण जो है ऐतिहासिक शहर भी है, क्योंकि इसका सिकंदर महान ने स्थापित किया, इसलिए भी ये महत्वपूर्ण ऐतिहासिक शहर के रूप में जाना जाता है। और इसे पहले अलेक्जेंड्रियस के नाम से भी जाना जाता है, यानी इसे पहले अलेक्जेंड्रियस के नाम से भी जाना जाता है। और यह पठानकोट में चनाब और सतलुज संगम से जो है सौ किलोमीटर दूरी पर स्थित है, यानी पठानकोट और चनाब और सतलुज के संगम स्थल से जो है सौ किलोमीटर दूरी पर जो है उच्च से नगर स्थित है। हालाँकि कुछ इतिहासकार मानते हैं कि विक्रमजीत के आने से पहले यहाँ जैन व बुद्ध शासन करते थे। इतिहासकार को मानना है, उनकी विचार जो है कि विक्रमजीत के आने से पहले जैन और बुद्ध शासन यहाँ करते थे, बौद्ध धर्म और जैन धर्म के लोग जो है इस पर शासन करते थे उच्चे पर। लेकिन देखा जाए तो सिकंदर का निवास स्थान पठानकोट था। ये महत्वपूर्ण बात है कि सिकंदर का निवास स्थान पठानकोट था और सात सौ तेरह ईस्वी में मोहम्मद बिन कासिम द्वारा यहाँ आक्रमण किया गया, यानी मोहम्मद बिन कासिम द्वारा जो है इस पर आक्रमण किया गया और यह आक्रमण महत्वपूर्ण थी। मुस्लिम शासन में उच्च इस्लामिक शिक्षा का केंद्र भी जो है उच्च ही रहा। मुस्लिम शासन में उच्च शिक्षा जो थी इस्लामी के यहीं पे दी जाती थी और दिल्ली सल्तनत के शासकों ने तेरहवीं शताब्दी में यहाँ दबदबा बना रखा। तेरहवीं शताब्दी में जो है काफ़ी इस पे जो है शासकों ने दबदबा रखा और उच्च शरीफ में कई सूफियों के मकबरे भी यहाँ पर देखने को मिलता है।
और जैसे साइज़ जयाद उल दीन बुखारी और उसके परिवार का मकबरा व उसके साथ कई गुंबदकार मकबरे भी सम्मिलित है। बहात अलीम का जो है मकबरा जो उसके शिष्य द्वारा बनवाया गया था, बीबी जदविंदी का भी मकबरा यहीं पर स्थित है। यानी बीबी जयविंदी का भी मकबरा यहीं पर है और ये इस्लामी स्थापत्य कला के उत्कृष्ट नमूने हैं तथा ये यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर के रूप में भी गिने गए हैं। देखा जाए तो यूनेस्को ने भी इसको जो है विश्व धरोहर के रूप में जो है उच्च स्थान दिया है। तो इस पॉइंट व्यू से भी काफ़ी महत्वपूर्ण जो है उच्च स्थल बन जाती है। और देखा जाए तो इसका अपना भी महत्व रखता है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि उच्च एक ऐसा स्थान है जिसको यूनेस्को ने जो है इसको विश्व धरोहर माना है। तो इसका मतलब देखा जाए तो ये महत्वपूर्ण स्थल है। अगर हम यहाँ बात करें पंजाब के ऐतिहासिक स्थान के अंतर्गत थट्टा की, तो थट्टा का एक अपना ही विशेष स्थान रहता है। थट्टा सिंधु नदी के डेल्टा पर स्थित सबसे प्राचीन शहर है। प्राचीन का अर्थ होता है ये बहुत पुराना शहर है। थट्टा जो है सिंधु नदी, सिंधु नदी के डेल्टा, डेल्टा का मतलब होता है जहाँ पर पानी एकत्र रहता है, ठीक है। उसके बाद जो क्षेत्र बनी थी तो वहाँ पर जो है ये शहर बसी हुई है। इसका मतलब देखा जाए तो ये उपजाऊ क्षेत्र में भी आ, आता है। और यह कराची पाकिस्तान से 100 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। यानी कराची जो कि पाकिस्तान में है, कराची से 100 किलोमीटर की दूरी पर ये जो है थट्टा शहर बसा हुआ है। और यहाँ कई पुरातत्विक स्थल और प्राचीन स्मारक भी वहाँ पर देखने को मिलता है, क्योंकि ये काफ़ी प्राचीन है, इसलिए हमें पुरातत्विक स्थल भी और प्राचीन स्मारक भी देखने को मिल जाता है। इतिहासकार मानते हैं कि थट्टा सिकंदर के आक्रमण के समय सिंधी सिंधु नदी का मुख्य बंदरगाह था। बहुत से इतिहासकार ये मानना है इनका कि थट्टा जो था सिकंदर के आक्रमण के समय सिंधु नदी की मुख्य बंदरगाह था। थट्टा शब्द एक सिंधी शब्द थट या थट्टी से लिया गया है, जिसका अर्थ नदी किनारे छोटी बस्ती से होता है। यहाँ थट्टा देखा जाए तो इसका अर्थ ही यही होता है कि थट भी कहते हैं और थट्टी भी कहते हैं। और ये जो है इसका अर्थ ये होता है कि किसी नदी के किनारे बसी हुई छोटी सी बस्ती। इतिहास, ऐतिहासिक लेखकों के अनुसार यह एक धनी आबादी वाला समृद्ध व्यापारी इलाका था, जहाँ कई संत एवं विद्वान रहते थे। तो क्योंकि ये थट जो है देखा जाए तो पुराना प्राचीन शहर है, तो इसलिए यहाँ पर व्यापारिक गतिविधि होना एक आम बात बन जाती है। और सबसे महत्वपूर्ण बात है कि यहाँ पर कई तरह के संत जो विद्वान हैं वो यहाँ पर रहते हैं और अपना जीवन यापन करती हैं, जो काफ़ी महत्व बनाता है इस शहर को।
बारह वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में फैले मलस्की के कब्रिस्तान से पता चलता है कि यहाँ तीन राजवंश ने राज किया। देखिए, हम अगर वहाँ का प्राथमिक अध्ययन करें तो इसे पता लगता है जो वहाँ कब्रिस्तान बनी हुई है तो कब्रिस्तान के अंदर तीन राजवंशों की जो है वहाँ समाधि देखने को मिला है। देखा जाए तो सम है, अर्धुन है और तरीखान है। ने राजा राज किया, यानी यहाँ पर तीन राजवंशों का जो है कब्रिस्तान है, जिससे हमें पता चलता है कि यहाँ पर तीन राजा जो थे राज्य किया। सर्वप्रथम अगर बात हम करें सम का, तो सम वंश के शासक जम निजाम उद्दीन के अधीन थट एक मुख्य जो है संस्कृति एवं औद्योगिक केंद्र था। तो ये इसके लिए महत्वपूर्ण बनता है कि जम जो है निज़ाम उद्दीन के अधीन थट एक मुख्य जो है सांस्कृतिक एवं औद्योगिक केंद्र के रूप में जाना जाता है। कहते हैं उसके उपरांत भाइयों ने इसके जो है इसमें युद्ध छिड़ छिड़ गया और जिसके फ़ायदा उठाते हुए अलाउद्दीन वंश ने इसे अपने अधीन कर लिया। कहते हैं जब दो भाई लड़ेंगे तो तीसरा तो फ़ायदा उठाएगा। तो यही बात अलाउद्दीन वंश के शासक ने यहाँ देखा। नादिर शाह के सिंध पर कब्जा करने के बाद थट्टा जो नगर का पतन होने लगा, यानी देखा जाए नादिर शाह के सिंध पर कब्जा करने के बाद धीरे धीरे जो है थट नगर का पतन होने लगा, ये समाप्ति की अपनी चरम सीमा पे पहुँच गई। और इसके अलावा देखा जाए तो सिंधु नदी के दूर होने के कारण भी इसका महत्व कम होने लगा, क्योंकि सिंधु नदी से दूर होना कई मानने में जो है उपजाऊ भूमि का खत्म होना के बराबर हो गया, जिसके कारण ये धीरे धीरे पतन की उस राह पे चला गया जिसका जो है पतन होना स्वाभाविक बना दिया। अठारह सौ तैंतालीस में अंग्रेज ने सिंध पर कब्जा कर लिया। वह अठारह सौ चौरानवे में जो है थट्टा नगर पालिका स्थापित हो गई और वह कई निवास स्थल बनाए गए जो काफ़ी महत्वपूर्ण थे। संपर्क साधनों एवं आधारित संरचना में सुधार के बाद यह नगर काफ़ी समृद्ध हो गया। कहते हैं समय के साथ जो घाव लगी थी वो भरा और आगे चल के जो है इस पर काफ़ी संरचनाओं में सुधार किया गया, काफ़ी जो है इनके संपर्कों को साधने का जो है माध्यम बनाया गया और उसके बाद ये नगर आज जो है काफ़ी समृद्ध है। अगर हम यहाँ पर बात करते हैं पंजाब के मुख्य ऐतिहासिक स्थान के अंतर्गत जलंधर की, तो जलंधर का भी एक अपना महत्वपूर्ण कहानी है, महत्वपूर्ण बात है जो मैं आपके समक्ष रखूँगा। भारत की आज़ादी के बाद उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर उन्नीस सौ तिरपन तक, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण समय काल है। देखिए, भारत की आज़ादी उन्नीस सौ सैंतालीस में हुई थी और उससे लेकर तिरपन तक, जब तक कि चंडीगढ़ नहीं बना था, चंडीगढ़ उस समय अस्तित्व में नहीं था, जलंधर पंजाब की राजधानी थी। जलंधर जो थी पंजाब की राजधानी थी। अभी के समय देखा जाए तो पंजाब की राजधानी चंडीगढ़ है, लेकिन जब चंडीगढ़ का जो अस्तित्व नहीं था उस समय पंजाब की राजधानी चंड जलंधर हुआ करती थी और इसे पूर्व में लुधियाना जिला, पश्चिम में कपूरथला और उत्तर में होशियारपुर और दक्षिण में फिरोजपुर। तो देखा जाए तो जलंधर का अपना एक महत्वपूर्ण स्थान है। इसके पूर्व में लुधियाना जिला है, पश्चिम में अगर चले जाइए तो कपूरथला है, जहाँ पर रेलवे के पुर्जों का निर्माण होती है। और उत्तर की बात करें तो होशियारपुर और दक्षिण में फिरोजपुर, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण स्थान यहाँ जलंधर से बनती है। जलंधर का नाम एक प्रांतीय शब्द से लिया गया है, जिसका अर्थ है पानी के भीतर का जगह। देखिए, काफ़ी महत्वपूर्ण है। जलंधर का नाम प्रांतीय शब्द से लिया गया है, जिसका अर्थ होता है पानी के भीतर की जगह, क्योंकि यह सतलुज एवं व्यास नदी के बीच में स्थित है। अब इसकी महत्ता और भी बढ़ जाती है इसलिए क्योंकि यह सतलुज और व्यास नदी के बीच में स्थित है। जलंधर एक बेहद पुराना एवं ऐतिहासिक शहर है, जिसका जिक्र पुराणों एवं महाभारत में भी देखने को मिला है। ये तो आपने भी देखा होगा कि जलंधर नाम के व्यक्ति था जो शिव से बार बार उकसाते थे। तो ये सारी कहानी पुरानी कथाओं में है और ये महाभारत की कुछ पुरानी कथाओं में भी जलंधर का जिक्र आता है। जलंधर के को राम के पुत्र लव के राज्य की राजधानी के रूप में भी जाना जाता है। देखा जाए जलंधर को राम के पुत्र लव, राम के पुत्र दो थे, लव और कुश, तो लव के राज्य की राजधानी के रूप में भी जलंधर को जाना जाता है। और प्राचीन काल में जलंधर सिंधु घाटी सभ्यता का महत्वपूर्ण केंद्र भी रहा। सिंधु घाटी सभ्यता का बहुत से चीज़ें जो है हमें जलंधर के क्षेत्रों से भी मिली है, इसलिए भी इसका महत्ता और बढ़ जाती है। कुषाण साम्राज्य के महान राजा कनिष्क, जो कि 120 ईस्वी में यहाँ बौद्ध संसद का आयोजन किया था। देखिए, कुषाण साम्राज्य के महान राजा कनिष्क, जो कि एक सौ बीस बी इसमें यानी 120 में यहाँ पर बौद्ध संसद का आयोजन किया था। बौद्ध का जो विचारधारा होती थी इस संसद में बताई जाती थी। माना जाता है कि उसे संसद में 500 से अधिक जो है मठवासी व विद्वान छात्रों ने भाग लिया था। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात है कि कुषाण ने जो 120 ईसा में जो है बौद्ध संसद का आयोजन किया था, उसमें 500 से भी अधिक जो है मठवासी और विद्वानों ने भाग लिया था। और इसकी अध्यक्षता महान बौद्ध विद्वान वसुमित्र द्वारा की गई थी। यानी इसका अध्यक्ष जो थे विद्वान वसुमित्र द्वारा की गई थी और उसने इस संसद को से ही महाविभाग का आंकलन भी किया, जो कि बौद्ध धर्म का विश्वकोश कहलाता है। अश्वघोष एक अन्य विद्वान जिसने त्रिपिटक पर जो है टिप्पणी लिखी थी। देखिए, ये भी महत्वपूर्ण बात है जलंधर की कि अद्र शोध एक अन्य विद्वान जिसने त्रिपिटक पर अपनी टिप्पणी लिखी थी और वह इस संसद का उप सभापति भी था।
और इस संसद में पाली के स्थान पर संस्कृत भाषा में है और पहली बार प्रस्तावों और निर्णय आदियों को लेखबंद करने का निर्णय भी लिया गया। बौद्ध धर्म के विभिन्न शाखाओं में व्याप्त मत मतांतरों के वजह से बौद्ध धर्म का बंटवारा मुख्य रूप से दो शाखाओं में, हीनयान महायान में हो गया, वो भी जलंधर में ही हुआ। आपको तो पता ही होगा कि बौद्ध धर्म जो है दो भागों में बटी हुई है, एक हीनयान एक महायान, और इसका जो सूत्रपात हुआ कहीं ना कहीं जलंधर में हुआ। बौद्ध धर्म के इतिहास में संसद एक अन्य महत्वपूर्ण एवं ऐतिहासिक महत्व की घटना मानी जाती है, जहाँ पर जो है बौद्ध को दो भागों में बांटा गया। तो ये इसका गवाह स्थल जो थी जलंधर थी। वे सांग ने अपनी यात्रा के दौरान जलंधर में मठों और बिहारों स्तूपों को भी देखा और 1707 में जलंधर पर अलाउद्दीन खिलजी तथा जो है फिर बाबर ने इस पर कब्जा कर लिया, क्योंकि ये समय काल थी जब बाबर इस यहाँ पर कंडीशन बहुत ही जो है सुलभ माना और उसने जो है इस पर कब्जा कर लिया। औरंगजेब की मृत्यु के उपरांत जलंधर पर बारह मिसालों का गढ़ जो है गढ़ का अधिकार रहा और अठारह सत्तावन की आज़ादी के युद्ध में जलंधर का महत्वपूर्ण भूमिका भी रहा। तो ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण बना देता है। भारत के स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान जलंधर ब्रिटिशर के खिलाफ बहुत बड़े आंदोलन का केंद्र बिंदु भी रहा और जितने भी अंग्रेजों के खिलाफ गतिविधियाँ होती थी कहीं ना कहीं जलंधर में भी इसका सूत्रपात होता था। तो इसलिए देखा जाए तो जलंधर काफ़ी महत्वपूर्ण स्थान बनती है। कहते हैं आध्यात्मिक तौर पे भी जलंधर का अपना विशेष स्थान रहता है और ऐतिहासिक तौर पे भी और आज़ादी के अंतर्गत भी। तो यहाँ पर देखा जाए तो जलंधर काफ़ी महत्वपूर्ण बन जाता है। यदि मैं यहाँ पर बात करूँ पंजाब के मुख्य ऐतिहासिक स्थान के अंतर्गत कंगड़ा का, तो कंगड़ा जो है काफ़ी महत्वपूर्ण स्थल है। देखा जाए तो कंगड़ा आज धर्मशाला शहर से सतारह किलोमीटर दूरी पर जो है कंगड़ा शहर स्थित है। दोस्तों ये आपको महत्वपूर्ण बात बता दूँ कि धर्मशाला आपको पता होना चाहिए कि धर्मशाला जो है कई मैचों के लिए जाना जाता है, यहाँ पर मैच खेली जाती है। तो आपको इसके बारे में थोड़ा जानना पड़ेगा कि ये सिर्फ जो है धर्मशाला शहर से सतारह किलोमीटर की दूरी पर कंगड़ा शहर स्थित है। और सबसे महत्वपूर्ण बात है कि ये हिमाचल के सबसे जो है महत्वपूर्ण घाटियों में से आता है। यानी देखा जाए तो हिमाचल की सबसे खूबसूरत और सबसे इम्पोर्टेंट घाटियों में कंगड़ा का स्थान महत्वपूर्ण आता है। और यह जो है ब्यास नदी से बहती है, यानी यहाँ पर से है जो है ब्यास नदी निकलती है। तो ये भी महत्वपूर्ण बात है कि ब्यास नदी जो है यहाँ से निकलती है। वर्तमान कांगड़ा जिला का अस्तित्व बहुत बड़ा नहीं है, कंगड़ा का जो है यहाँ पर पुनर्गठन एक सितंबर 1972 को अस्तित्व में आया। कोई बहुत बड़ी लंबी स्टोरी नहीं है, इसका अस्तित्व जो है बहुत ही कम है, बहत्तर में आया था, उन्नीस सौ बहत्तर में। और जो हिमाचल सरकार ने इसका जो है पुनर्गठन किया था, पहले ये हिमाचल प्रदेश का पार्ट हुआ करता था, लेकिन बाद में जो है इसको अलग जो है जिला में बदल दिया गया कंगड़ा को। तो ये जो हुआ एक सितंबर उन्नीस सौ बहत्तर में हुई। एक नवंबर उन्नीस सौ छियासी तक जब इस जिले को हिमाचल प्रदेश के दिया गया, वह क्षेत्र के हिसाब से पंजाब का सबसे बड़ा जिला था। यानी देखिए, इससे पहले जो था ये पंजाब का जिला था, लेकिन एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ में इसे हिमाचल प्रदेश को दे दिया गया। तो ये तो हमेशा चलती रहती है, राज्य का बंटवारा आए दिन होते रहते हैं और नए राज्य जो है बनते रहते हैं। अब इसके किसका कारण क्या है इसका मुझे पता नहीं है, क्योंकि ऐसा क्यों करते हैं क्या पता उनको इनमें स्वार्थ हो, क्योंकि हम देख रहे हैं कि बहुत से ज़िले जो है राज्य है उनको टुकड़े टुकड़े करते चले जा रहे हैं और आने वाला समय में हमारे जो इतने कम है राज्य बहुत से बढ़ जाएँगे, क्योंकि जितने टुकड़े हो रहे हैं कुछ कहा नहीं जा सकता। तो ये पहले पंजाब का ही पार्ट था, लेकिन बाद में जो है हिमाचल प्रदेश को ये क्षेत्र को दे दिया गया। कंगड़ा जिले के अंतर्गत देखा जाए तो मुख्य तहसील नूरपुर भी आता है, कंगड़ा, पालपुर, पालमपुर, दोहरा गो, गोपीपुर और हमीरपुर भी आते हैं। तो ये सारे जो है कंगड़ा जिले के अंतर्गत जिले हैं, जो इसके अंतर्गत आता है, जो महत्वपूर्ण भी माना जा सकता है। प्राचीन काल में इसे नगर कोट कहते थे। जो प्राचीन समय देखा जाए तो पुरातन समय में इसको जो है नार नगर कोट के नाम से जाना जाता था। वह त्रिगर्तला कहा जाता था। वह इसे चंद्रवंशी को कटोच क्षेत्रीय राजपूतों को स्थापित किया था। और इसे देखा जाए तो इंद्रप्रस्थ कुरु के शासक युधिष्ठिर के छोटे भाई भीम के नाम पर इसको भीमनगर भी कहा जाता था। यानी देखा जाए तो पुरानी कथा भी इसके साथ जुड़ा हुआ है कि ये इंद्रप्रस्थ कुरु के शासक युधिष्ठिर के छोटा भाई भीम, इसलिए इसको भीमनगर के नाम से भी जाना जाता है। और हर्षवर्धन के शासन के में वह सांग जलंधर में 635 ईस्वी में आया और अपने लेखन में उसने कंगड़ा के बारे में भी बहुत कुछ उल्लेख किया। यानी देखा जाए तो हर्षवर्धन के शासन में जो व्यन संघ आया था उसने कंगड़ा के विषय में भी विस्तार पूर्वक बताया अपने लेखों में। और यहाँ तक राजतरंगिणी में दिए गए कश्मीर के इतिहास से पता चलता है कि कश्मीर के राजा शंख वर्मा, जिनका समय काल थी आठ सौ तिरासी से लेकर नौ सौ तीन ईसा, कतरीगथा के रा, राजा पृथ्वी चंद का प्रभुत्व था। यहाँ पर कंगड़ा में जो था पृथ्वी चंद का काफ़ी प्रभुता था।
और एक एक हज़ार नौ ईस्वी में महमूद गजनी ने नगर नगर कोट पर आक्रमण किया, यानी गजनवी भी जो है इसको अपने अधीन किया था। यानी उन्नीस, एक हज़ार नौ में मोहम्मद गजनी ने नगर कोट पर आक्रमण किया और यहाँ से अथाह धन संपत्ति को लूट के ले गया, क्योंकि जब भी मोहम्मद गजनवी भारत पर आक्रमण करता था, यहाँ से जो है हजारों घोड़ा हाथी से जो है और जो है ऊँटों से जो है धन संपत्ति यहाँ से लूट के ले जाता था। उसका कार्य यही था और हमेशा जो है एक गुलाम वंश को यहाँ छोड़ जाता था। तेरह सौ सैंतीस के मोहम्मद तुगलक व तेरह सौ पैंसठ में फिरोज शाह तुगलक ने कंगड़ा के जो है किले पर भी कब्जा किया, यानी ये समय काल था जहाँ पर जो ऐसे किले पर जो है कब्जा किया गया। फिर जहांगीर ने 1619 से 1620 में गुलेर के राजाओं की सहायता से कंगड़ा पर प्रभुता स्थापित कर लिया, यानी उसके बाद जहांगीर का यहाँ पर प्रभुता रहा कंगड़ा में। और मुगलों की शक्ति को छीन होने पर राजा संसार चंद दो ने इसे आपस हासिल किया, यानी जब मुगलों की शक्ति छीन हो गई, मुगलों की शक्ति खत्म हो गई, तो यहाँ देखा जाए तो राजा संसार चंद दो ने इसे आपस हासिल किया, परंतु महाराजा रणजीत सिंह से संघर्ष में हारने के बाद महाराजा ने यानी महाराजा रणजीत सिंह ने 1808 में कंगड़ा किले पर कब्जा भी किया।